आज हम करने वाले चलो पास से देखें जो बच्चे फूल ला सकते हैं वे कक्छा में एक दो फूल लाएं ध्यान रहे कि पेड़ पौदों से गिरे हुए फूली इकट है करने हैं तोरने नहीं है तीन चार बच्चों के समू बनाओ और किसी एक फूल को ध्यान से देखो और लग लिखो जो हम एक फूल देखें यह वाला तो फूल किस रंग का है लाल बोल सकते हैं या ओरेंज बोल सकते है इसकी खुस्बू कैसी है और देखो गंटी जैसा कटोरी जैसा ब्रूस जैसा या कुछ और तो कैसे आकार है इसका एट विलट का नाम क्या है एक है और से पूरा रहता है तो इसकी आकार कैसे रहता है लुप इस कुम्ति आकार है हिर्ण है ड्रफश कीजिन गश्व जबती है क्या पे गंटिक है संकू पॉनसा आकार है संकू अब यह बोल दो कि क्या यह फूल गुच्छे में लगते हैं नए यह अकेले लगते हैं जि अकेले लगते हैं ने सिंगल सिंगल लगते यह ने इसकी पंखुडियां कितनी हैं अब देखो पंक्षूडया कितनी है इसकि? सब बहुत सारी, इंनी पड़ेंगी? जी! और जितने भी ये फूल होंखे, समय अलग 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 हैं सारी? जूड़ी ये हैं! को है नें जी निचे रखो तो अलग लग है न इसकर पंखुड़िया इसके पंखुड है तो पंखुड्य से क्या क्या कुछ नजर का रहा है यह कितने हैं अब हरीपथी जैसे यह यह न पंखुडियों के बार हरीपती जैसे कितने हैं यह यह गिन सकते हैं उनको आइड़ने पंकुडियों के अंदर पंखुडियों के अंदर बीच में क्या कुछ पतली सी चीजे दिखाई दे रही हैं यह किस रंकी है अब देखो पंखुडियों के अंदर बीच में यह देखो पंखुडियों के अंदर बीच में जी जी सर यह देखो यह पेपी से कुछ काला काला दिखाए दे रहे हैं दिखाए दे रहे हैं जी जै ब्लैक कलर का तो यह किस रंकी हैं ब्लैक कलर का और यह क्या होते हैं इसके ब जनगल में भी छारे फॕल रहते हैं तो वh क्या होते है हैं कि उन्हों फोड़ता तो पूस्तितीं सूखते हैं फिर होगे जमीन के अंदर ऑन्याँ दो कि में डबें ड़याए ठीक है? जी सार. समझ आया? जी सार. एक्टिविटी कर लोगे? जी सार.